हेलो एवरीवन, आप सभी का Ankush Academy में स्वागत है और मैं प्रियंका। आज कोई क्लास नहीं कराएंगे, बल्कि कुछ टॉपिक पे बात करना है कि ये jssc cgl exam कब होगा, अगर अभी नहीं होगा तो फिर कब होगा, और फिर आगे क्या करना है, क्या फिर लैंग्वेज जो पेपर है क्षेत्रीय भाषा, उसमें फिर और भी क्षेत्रीय भाषा को शामिल किया जाएगा कि वही सब बात पे आज बात करेंगे। तो सबसे पहले जान लीजिए cgl exam, जो jssc cgl exam है वो एग्ज़ाम कब होगा। वो एग्ज़ाम अभी शायद ही काफ़ी डिले हो जाएगा, क्योंकि अभी सात तारीख जो जजमेंट आने वाला था, अभी हाई कोर्ट की तरफ से कोई जजमेंट नहीं आया है, वो रमेश हांसदा वाला। और कोर्ट किसके पक्ष में अपना जजमेंट रखेगी वो तो अभी कोर्ट का फैसला आने के बाद ही पता चलेगा। उसके बाद तो शायद ये एक जो एग्ज़ाम है वो काफ़ी डिले हो जाएगा और शायद इसका एग्ज़ाम हो सकता है तो नवंबर या फिर कब होगा वो मैं भी नहीं बता सकती हूँ। मगर अगर आप लोग jssc cgl की तैयारी कर रहे हैं और आपको लगता है कि हम अपने स्टेट लेवल का एग्ज़ाम तैयारी करें, जैसे जेपीएससी हो गया, jssc हो गया, फिर झारखंड दरोगा, तो ये सब की वैकेंसी बहुत लेट से आती है और एक तो होता है कि समय पे एग्ज़ाम नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से कहीं ना कहीं झारखंड के जो स्टूडेंट हैं वो ज़्यादा अपने एग्ज़ाम को लेके परेशान रहते हैं कि एग्ज़ाम कब होगा। तो सबसे पहले बात करेंगे, अगर आप एक एग्ज़ाम को तैयारी में लगे हैं तो वैसा मत कीजिए, आप कोई ऑप्शन के साथ और चलिए, क्योंकि आप अगर चाहते हैं कि एक एग्ज़ाम की तैयारी करें और साथ ही कोई दूसरे की एग्ज़ाम की तैयार तैयारी करें तो दोनों को साथ में लेके कीजिए, ताकि आपको अगर अपने स्टेट लेवल का एग्ज़ाम जो है वो काफ़ी डिले हो भी जाएगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। आप अदर स्टेट का भी एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि अगर अपने स्टेट से आपको मौका नहीं मिल रहा है कि एग्ज़ाम कब होगा, कब जॉब लेंगे, तो आप दूसरे स्टेट का जॉब पा सकते हैं अपनी तैयारी करके। तो साथ ही साथ बताना चाह रही हूँ कि आप अगर कोई भी एग्ज़ाम, एक एग्ज़ाम को लेके तैयारी कर रहे हैं, एक एग्ज़ाम को लेके, तो वैसा मत कीजिए, आप कोई दो एग्ज़ाम को लेके तैयारी कीजिए और जैसे जिसका एग्ज़ाम आगे होगा उस तरह फिर अपनी तैयारी को अच्छे से कीजिएगा, क्योंकि इसका एग्ज़ाम अभी कब होगा इसको खुद ही हम लोग को नहीं पता है। और ये जो पेपर टू, जो पेपर टू में रखा गया है क्षेत्रीय भाषा और जनजाति भाषा, उसमें पहले कितना भाषा को ऐड किया गया था, तो बारह भाषा को ऐड किया था।
उसमें बारह भाषा को पहले लिया गया है, मगर अभी फ़िलहाल चर्चा में आया है कि फिर छः भाषा को शामिल कर सकता है। कितने? छः भाषा को शामिल कर सकता है, जो कि जो जनजाति भाषा है जैसे बिरहोर, मालतो, ब्रिजिया, भोजपुरी, भूमिज और असुरी सहित, ये छः भाषा को शामिल कर सकता है। और छः भाषा जब शामिल हो जाएगा तो बारह और छः टोटल अठारह भाषा हो जाएगा। बारह और छः, अगर छः क्षेत्रीय भाषा को और शामिल कर दिया जाएगा तो टोटल अठारह भाषा हो सकता है। और ये जो ये जो छः क्षेत्रीय भाषा को और शामिल करने की जो चर्चा है या फिर शामिल हो सकती है, तो उसका सिलेबस तैयार कर लिया गया है और आयोग के पास भेज दिया गया है। और वो सिलेबस किसके द्वारा तैयार किया गया है, तो रामदयाल मुंडा जनजाति शोध संस्थान जो है, इनके द्वारा ये छः भाषा का क्या बोलते हैं सिलेबस को तैयार करके और भेज दिया गया। अब जजमेंट आने के बाद ही हो सकता है, क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता है, इसमें फिर हिंदी और इंग्लिश भी ऐड हो सकता है। फिर जिन लोगों को हिंदी में पढ़ने में रुचि है सब्जेक्ट में या फिर कोई और भाषा को लेकर, तो फिर शायद लिंक को ओपन कर दिया जाएगा, आप फिर वहाँ से उसको क्या बोलते हैं चेंज कर सकते हैं या फिर और ये तो इस यही सब के कारण की वजह से ये जो JSSC CGL exam है वो काफ़ी डिले हो जाएगा। तो आप लोग अगर ठान लिए हैं कि हमको इसी का तैयारी करना है तो आप फिर पूरी लगन के साथ लगे रहिए, क्योंकि हो सकता है एग्ज़ाम होने में काफ़ी लेट होगा ही, मगर अगर आपको लगता है कि हमको इसकी तैयारी करना है और पूरी रणनीति के साथ आप इसकी तैयारी कर सकते हैं तो आप इसी को ध्यान में रखिए। साथ ही साथ एलेवन JPSC का भी फॉर्म आएगा और उसकी भी तैयारी में लग जाइए, क्योंकि देखिए पिछले JPSC का जो एग्ज़ाम हुआ था आप लोग सबको पता होगा कि कितना जल्दी आयोग उसको रिजल्ट तैयार करके दिया। हालांकि रिजल्ट तैयार कर कर दिया मगर वो सही तरीका नहीं था देने का, क्योंकि उसमें कट ऑफ जारी नहीं किया गया, क्योंकि कौन कितना मार्क्स लाया, कितना मार्क्स से सिलेक्शन हुआ वो किसी को कुछ नहीं पता, तो जिसकी वजह से वो थोड़ा सा आयोग को उस पर ध्यान देना चाहिए था, मगर ऐसा नहीं हुआ। मगर बहुत जल्द सुनने में आ रहा है कि एलेवेंथ JPSC आएगा, तो आप लोग उसकी तैयारी में लग जाइए, क्योंकि बाद में टाइम नहीं मिलेगा। और पीटी और मेंस का सिलेबस को JPSC की वेबसाइट से डाउनलोड करके उसको देखिए। और नंबर टू में था कि पेपर टू में क्षेत्रीय भाषा जुड़ेगा, ये देखिए हो सकता है जुड़ भी सकता है और इसमें हिंदी इंग्लिश भी ऐड होने का चांस है।
एक तरफ से कहा गया है कि हिंदी इंग्लिश का जो पेपर है उसको क्वालिफाइंग नेचर में रखा गया है, जिसकी वजह से इसको भाषा में ऐड नहीं किया गया है। मगर हो सकता है ऐड होने की संभावना है, नहीं भी है तो वो बाद में ही पता चलेगा, मगर इसमें छः भाषा को और ऐड किया जा सकता है। अब है कि आगे क्या करें। अगर आप कोई भी एग्ज़ाम स्टेट, खासकर जो स्टूडेंट झारखंड सीजीएल या फिर झारखंड के जो भी वैकेंसी आने वाली है उसकी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपको लगता होगा कि हम तैयारी कर रहे हैं कर रहे हैं, एग्ज़ाम कब होगा उसका कोई नहीं पता। तो सबसे पहले आप ऑप्शन में कुछ दूसरा रखिए, क्योंकि जब तक आप ऑप्शन में नहीं रखेंगे तब तक आप एग्ज़ाम की तैयारी करते करते थक जाइएगा। क्योंकि ये जो JSSC CGL है इसका फॉर्म पहले 2019 में ही निकला था, उस टाइम बीजेपी की सरकार थी, सुनने में आ रहा था कि एग्ज़ाम अप्रैल में होगा फिर सितंबर में होगा, जो कि एग्ज़ाम नहीं हुआ। और उस टाइम जो फॉर्म अप्लाई किए थे उस टाइम एक हज़ार फ़ी रखा गया था, सबको मालूम होगा कि उस टाइम एक हज़ार फ़ी रखा गया। फिर उसको कैंसिल करके फिर नए सिरे से इसका वैकेंसी लाया गया, जो कि सब कोई स्टूडेंट डाले इस ये सोच के शायद कि ये सरकार जल्दी एग्ज़ाम लेगी, पर ये सरकार भी वही खेल खेल रही है कि पता नहीं इसका एग्ज़ाम कब होगा वो पता नहीं। इसीलिए आप लोग को आगे की सोचना है। अगर समय पर jssc cgl exam नहीं ले रही है और जिनका पूरी तरह से तैयारी हो गया है सीजीएल एग्ज़ाम, वो स्टूडेंट एलेवन जेपीएससी की तैयारी कर सकते हैं या फिर अपने अदर स्टेट की एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं। खासकर जो झारखंड के स्टूडेंट हैं वो ज़्यादातर बिहार के एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, क्योंकि झारखंड का ज़्यादातर स्टूडेंट जो है वो बिहार नज़दीकी स्टेट है, तो वहाँ पे जाके वो लोग आराम से एग्ज़ाम भी दे सकते हैं, तो जिसकी वजह से बिहार एग्ज़ाम की तैयारी कर सकते हैं। अभी बिहार में बिहार में बिहार सचिवालय का एग्ज़ाम का डेट आ गया है। जो भी स्टूडेंट उसको अप्लाई फॉर्म अप्लाई किए थे वो अच्छे से तैयारी कीजिए, क्योंकि उसका एग्ज़ाम का डेट आ गया है। छब्बीस सत्ताईस नवंबर उसका एग्ज़ाम का डेट रखा गया है, तो आप उसको पूरी तैयारी में लग जाइए। साथ ही साथ आप आने वाले जेपीएससी एग्ज़ाम की भी तैयारी कीजिए, ताकि समय रहते आपकी तैयारी भी हो जाए और कहीं ना कहीं पूरी तरह से आपकी तैयारी कंप्लीट हो जाए समय रहते। चलिए आज का जो वीडियो है अब यहीं पे अंत करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। Thank you.